आप यहां पर क्लिक करें हमारा ट्रेडिंग व्यू प्रोफाइल भी देख सकते हैं यहां पर मैं चार्ट्स और अप्डेट करता हूं जिसे आपको उनके बार मैं अनालेसिस और एक व्यू मिल चाहिए तो अप्शन चेंड को देखने के लिए आप पहले से पहले नसी की तो रिजिस्टर वेबसाइट है जो की जनुवन है फिर आप लाइव मार्केट पर जाएए अपने माउस रखे फिर आपके अंदर ऑप्शन चेंड आगी ऑप्शन चेंड में आप जब एक्विटी डेरिवेटिव क्लिक करेंगे तो यह बाई डिफॉल्ट आपके सामने न जो ब्राउन कलर डिफएंस है वो और ब्राउन कलर वカンタर का जो फिंड प्राउट का सिक्शंस में है यह ब्राउन कलर डिफ्शन क का है यह कॉल साइट कलर कर सक्शन है यह घाै तो हम किसमें ट्रेट करता है हम म EL corporate служ के उड़ उनन च्प्रेट भड़ चीज़ों का मतलब क्या होता है यहां पर जो दी हुई है ठीक है चेंज ने OI, OI का मतलब अपर open interest आप दीख सकते हैं यहां पर रखेंगे तो आपको पता चलिएगा कि यहां पर कितना open interest यहां पर particular build हुआ open interest मतलब कि वहां पर कितने जादे लोग रिजिस्टर करना चाहरे और हम पहली चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूं कि हम जो हमीशा देखते हैं जो calls और puts देखते हैं हमीशा sellers की perspective से देखते हैं इसका एक disadvantage भी advantage भी disadvantage यह है कि हम bias का perspective बिल्कुर no down नहीं करते हैं चाहे उनका जितना भी risk हो क्योंकि उनका जो profit होता है वो unlimited होता है और जो loss होता है वो limited होता है क्योंकि आपने मानली अगर आपने 45 रुपीज पर 75 quantities ही भाय की तो आपको जो profit होगा यह 45 अगर 0 हो जाता है तो maximum जो आपको loss profit होगा इस पर जिसने 45 पर sell किया होगा उसका जो profit है वह 45 तो 0 मतलब उसका 35 प्रॉफिट है बर्सका जो loss है वह unlimited है तो हम इसको हमेशा sellers के perspective से देखते हैं क्यों क्योंकि वह बहुत बड़ा risk लेता है तो यह है सबस्यादा open interest जो यहां पर build हुआ है तो जो मैं एक advice करना चाह आप यहां पर open interest build हुआ है तो मैं तो आस की trading में लेग था एक 11,000 की call लेता और उस 11,200 की call लेता बाकी मैं और में trading नहीं करता हूँ मैं यहां तक भी जा सकता हूँ 11,250 तक बट sorry 200 तक बट इतना that wouldn't matter ठीक on the other hand अगर मैं put side में trading करता तो मैं 2 strike price यह 3 strike ऐसे लेता पहरा strike पैस जिसमें सबसादा open interest build up होगा उसमें सबसादा volume भी build up होगी तो आपके जो trades हैं उनको easily execute होने का उनको buyers और seller मिलने का chances ज्यादा है और आप easily exit or entry कर सकते हैं तो यह आप दिख सकते हैं this is the option chain आप एक employed volatility है इसका एक अलग से बहुत बढ़ा chapter है तो इसको जादा आपको analyze कनेक जरूत नहीं क्योंकि यह only it only comes in handy when you have to calculate the delta or when you have to calculate the target or the stop loss of your particular expiry or particular strike price तो यह तभी काम आता है वनना इसके लिए और इसका कोई use नहीं है ठीक है अब net change जे सकते हैं कि कहाँ पे कल बंद हुआ था कहाँ पे क्लोज हुआ था और आज से कितना net change हो सकता है मैं एक बाफर से बता पूट दिया हुआ है तो यह पूट इस साइड है और कॉल दिया हुए तो कॉल इस साइड है यह out of the money है और यह पूट का out of the money है अगर आप trading करेंगे तो आपको एक चीज़ जहान में रखनी है for put options you have to take the highest open interest and for the call option you have to take the highest open interest at this place तो वहाँ पे आपके जो मुमेंट होगी वो है decent हो गया उसमें अपना reasonable profits और अच्छे से अपना profit booker के निकल सकता है अब दिख सकते है volatility काफी आदा है क्यों क्यों क्योंकि 8th august की expiry है और 8th august expiry यसे दो दिन बात है आज 6th august है तो इसलिए volatility बहुत ज़द है अगर मैं इसको आपके लिए change करके around 29th august लगा दू जो क को दिखाता हूँ यह देखें यह पर volatility 20 के आसपास है क्यों क्योंकि the expiry is just after two days तो movement जो volatile होने के chances जाता है तो movement के chances जाता है तो आप यह मत सोचे कि movement जाता है तो profit भी ज्यादा स्कोर कर सकता है जैसे आप profit भी ज्यादा स्कोर करेंगे तो आपका risk to reward ratio भी बढ़ेगा अगर आप profit बढ़ा रहे हो अपना volatility volatility देखके आप खुश हो यहाँ भाई profit ज्यादा सकता है त तो भी इसके decent trade हो सकती है तो आप यहाँ पर ध्यान रखिए पहले आप correct expiry choose करिए अगर आप चाहे तो और expiry कर सकते हैं बट सबस्यादर जो trading होती है वो recent expiry होने वाली होती है हर Thursday को nifty और bank nifty options expire होता है एक और चीज़ यहाँ आप देख सकते है view options for contract for nifty यहाँ पर index change करके bank nifty भी कर सकते हैं आप इसको bank nifty click करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर 2627 और इसमें जो strike price में difference है वो 100 points का है जो कि fluctuation यह spread जो NSE के इसाफ से decide किया गया है 100 points का decide किया गया इसमें भी same चीज है अगर आप कोई भी strike price से choose करना है choose the strike price with the maximum open interest तो जहाँ पर आप अच्छे चीज अलाओ करती है कुछ की नहीं अलाओ करती है मैं आपको यहाँ पर margin को कर दिखा जता हूं जो चीज जे रोधा अलाओ करती है रोधा राउंड बैंक निफ्टी में तो सारे जो strike options है वो नहीं अलाओ करती है क्योंकि margin और बढ़ जाता है तो मैं आपको FNO पर क्लिक करे जा सकते हैं वो 27400 पर जा सकते हैं on the other hand 28800 पर यहाँ तक आप जा सकते हैं तब देख सकते हैं जो maximum open interest एक यहाँ पे एक build हुआ है तो आप यहीं तक लिजए जब जिरो था है आपको आपके broker आपको लिस्टिट करके ही रखा है तो आप 28500 का एक ले सकते हैं call option on the other hand जो आप put strike price का choose करनो पहले चीज़ तो जिरोधा में अलाव भी नहीं करेगा अगर आप अपने broker change करते हैं शायद वह अलाव भी खर दें बट जिरोधा वोंट अलाव उस पहले चीज़ और दूसरी चीज़ में मूवमेंट कम होगी यह जितना अगर बैंक निफ्टी वहीं पर close करता यहाँ पर जो जो पर बावजूद क्योंकि प्रीमियम डिके यह इस वज़े से जो पुट और कॉल अप्शन होने लगता है तो हो विली चूज़ अट तो यहाँ पर आप सेलेट कर सकते हैं निफ्टी और यहाँ पर देशकता है एक और जो क्वेशन है वह मैं इन फूर्द वीडियो डिसकस करूँआ कि हाउँ आपको किसी के स्टॉक कर सब्सक्राइब करना है यहाँ पर HDFC कर दिये और आपको समने HDFC की ऑप्शन चेंड 2185 पर थी अब देख सकते हैं यहाँ पर HDFC की जो क्लोजिंग ऑप्शन चेंड आ गई है तो सेम तिंग सेम ऑप्शन 210 का मैं अगर मुझे पूट साइड में आना होता तो मैं 210 के पूट चूज करता और अगर मुझे कॉल साइड में जाना होता तो मैं फर्स कॉल तो 2200 की चूज करता है जिसमें मैं अच्छा का सा रिजनेबल अपना ट्रेडिंग कर सकता और अप यह देंगे कि इतना फ्लक्ट्ट्वेशन देसे 2020 पॉंट्स का फ्लक्ट्वेशन 20 पॉंट्स का बीच में तब वही चूज करें जो मॉस्टी के मॉल्टिपल में हो तब देख सकते है जो कि आपको दिखा देगा और सबसे पहले जो डिफॉल चीन खुल के आगी और आप इससे फर्स्ट ली यहाँ चेक कि कौन-कौन से स्ट्राइक्ट्वेशन बहुत जादा होते है तो जिरोधा है यहां पर आकर देख सकते हैं और आप उन्हीं में ट्रेडिंग अरी जि चूँज करूँगा वह 11,000, 1150, 11100, that's it यही तो तीन स्ट्राइक पैसे इन में मैं ट्रेडिंग करके आप मैं रीजनेवर प्रफिट सहन कर सकूँगा क्योंकि अगर मैं और कोई स्ट्राइक पैसे चूज करूँगा क्योंकि दो दिन एक्सपारी होने के जो रीजन है उसकी जो प्रीमियम है वह डिक होने लगेंगे तो इन दे एंड मुझे लॉस में ही एक्जिट करना पड़ेगा तो यह था एक बेसिक ओवर वी ऑप्शिन चेन का अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक शेयन सब्सक्राइब आप मुझे टेलिग्राम चैनल भी जो कलके अनलिस कर दिया है और UPL का सब्सक्राइब आपके लिए कर दिया है तो आप प्लीज जोइन करें जिससे आपकी टेडिंग में हेल्प हो और थैंक यू